Supreme Court ने Acharya Balkrishna और Baba Ramdev का माफीनामा किया अस्वीकार, दस अप्रैल को होगी मामले की अगली सुनवाई। Supreme Court ने एलोपैथ को लेकर भ्रामक विज्ञापन मामले में पतंजलि आयुर्वेद के एम डी Acharya Balkrishna और Baba Ramdev के माफीनामा को अस्वीकार कर दिया है। जस्टिस हिमा कोहली की अध्यक्षता वाली बेंच ने कहा कि आपकी ओर से आश्वासन दिया गया और उसके बाद उल्लंघन किया गया। ये देश की सबसे बड़ी अदालत की तौहीन है और अब आप माफी मांग रहे हैं, ये हमें स्वीकार नहीं है। आप बेहतर हलफनामा दाखिल करें। मामले की अगली सुनवाई दस अप्रैल को होगी। आपको बता दें कि सुनवाई के दौरान आज मंगलवार Baba Ramdev और Acharya Balkrishna कोर्ट में पेश हुए। Supreme Court ने कहा कि अदालत के आदेशों को हल्के में नहीं लिया जा सकता। जस्टिस हिमा कोहली ने कहा कि न केवल Supreme Court बल्कि देश की किसी भी अदालत के आदेशों का उल्लंघन नहीं होना चाहिए। Baba Ramdev की तरफ से कहा गया कि वो कोर्ट से बिना शर्त माफी मांगने को तैयार हैं। उसके बाद Supreme Court ने Baba Ramdev और बालकृष्ण को एक और मौका दिया। कोर्ट ने बेहतर हलफनामा दायर करने को कहा है। कोर्ट ने कहा कि राज्य लाइसेंसिंग अथॉरिटी ने भी अपनी जिम्मेदारी ठीक ढंग से नहीं निभाई। अगली सुनवाई पर भी Baba Ramdev और बालकृष्ण को कोर्ट में पेश होना होगा। वहीं दूसरी तरफ आज सुनवाई के दौरान कोर्ट ने योग के क्षेत्र में Baba Ramdev के काम की सराहना की। जस्टिस अमानुल्लाह ने कहा कि Baba Ramdev ने शानदार काम किया है और उन्हें योग को बढ़ावा देने का काम करते रहना चाहिए। Acharya Balkrishna ने इक्कीस मार्च को Supreme Court में हलफनामा दायर कर बिना शर्त माफी मांगी थी। Supreme Court में दाखिल अपने हलफनामे में Acharya Balkrishna ने विज्ञापन पर खेद प्रकट करते हुए कहा था कि विज्ञापन में जो अपमानजनक वाक्य हैं उन पर हमें खेद है। Acharya Balkrishna ने पतंजलि के फॉर्मुलेशन की चमत्कारी क्षमताओं के बारे में दिए गए उन भ्रामक दावों पर बिना शर्त माफी मांगी थी जो आधुनिक चिकित्सा पर संदेह पैदा करते हैं। Acharya Balkrishna ने खेद प्रकट करते हुए कहा कि उन विज्ञापनों में केवल सामान्य बयान ही शामिल किए गए थे और अनजाने में आपत्तिजनक वाक्य भी शामिल हो गए। पतंजलि आयुर्वेद की ओर से बालकृष्ण ने इक्कीस नवंबर दो हज़ार तेईस को दिए गए आदेश में दर्ज किए गए बयान के उल्लंघन के लिए कोर्ट में माफीनामा दाखिल करते हुए कहा था कि उनकी तरफ से भविष्य में भी ऐसे विज्ञापन नहीं जारी किए जाएंगे। दरअसल पहले की सुनवाई में Supreme Court ने नोटिस का जवाब नहीं देने पर Acharya Balkrishna को दो अप्रैल को अदालत में व्यक्तिगत रूप से पेश होने का निर्देश दिया था। साथ ही कोर्ट ने Baba Ramdev को भी कारण बताओ नोटिस जारी कर पेश होने के लिए कहा था।